Hello everyone, welcome back to Navya kitchen. तो आज मैं लेकर आई हूँ चीज़ी एंड क्रिस्पी ब्रेड पकौड़े की रेसिपी, जो खाने में काफ़ी यमी था, जो आप लोग मार्केट में खाते हैं ना, उससे भी ज़्यादा टेस्टी, और इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजिली ये बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आलू को उबाल के अच्छे से मैश कर लिया था। फिर इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, कटी हुई प्याज और कुछ हरी प्याज की पत्तियाँ डालेंगे। फिर इसमें हम थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और यहाँ पर हम रोस्टेड जीरा पाउडर डाल रहे हैं। फिर इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और यहाँ पर हम काली मिर्च डालेंगे। फिर स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम हरी धनिया डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब स्टफिंग बन चुकी है, तो अब हम बनाएंगे बेसन का घोल। तो यहाँ पर मैंने बेसन लिया हुआ है। फिर इसमें हम रेड चिली पाउडर डालेंगे और हाफ टेबल स्पून सॉल्ट और थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी धनिया और पानी डाल के इसका हम घोल बना लेंगे। और घोल हमें ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला बनाना है। तो ये अब हमारा घोल बनके तैयार है। तो यहाँ पर मैंने एक ब्रेड का स्लाइस लिया हुआ है, इसको अब हम कट कर लेंगे। तो इस तरह मैंने सब ब्रेड को कट कर लिया। अब इसकी हम स्टफिंग करेंगे। अब इसमें हम लगाएंगे ऊपर से पेपर चीज़ और फिर दूसरे ब्रेड स्लाइस से इसको हम चिपका देंगे। इस तरह मैंने छोटे-छोटे ब्रेड पकौड़े बना लिए हैं। अब इसको हम बेसन के घोल में डिप करेंगे और इसको चारों तरफ से अच्छे से कोट कर लेंगे। फिर इसको हम गर्मा-गर्म ऑयल में फ्राई कर लेंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे। इसको हम दोनों साइड पलट के अच्छे से सेक लेंगे। तो अब ये हमारा गर्मा गर्म क्रिस्पी ब्रेड पकौड़ा बनके तैयार है। तो आज की रेसिपी आपको कैसे लगी हमें कमेंट्स करके बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.